हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे Class-6th का chapter motions of the earth, पृथ्वी की गतियां। Part 1 rotation. Introduction. The earth has two types of motion. Earth में दो टाइप की गतियां होती हैं। Number 1 rotation, number 2 revolution, यानी घूर्णन और परिक्रमण। What is rotation? Rotation क्या है? Rotation movement of the earth on its own axis. Earth का अपने ही एक्सिस पर मूवमेंट करना, अर्थ का अपने एक्सिस पर रोटेट करना, घूमना। एक्सिस कैसी? एक्सिस tilted है, जैसा कि हमने पिछले चैप्टर में किया था। हमारी अर्थ कैसी है? tilted है। अब हम समझते हैं कि अर्थ की Rotation के कारण डे और नाइट कैसे होते हैं। जैसा कि अर्थ अपने ऑर्बिट पर सन के चारों तरफ क्या करती है? चक्कर काटती है और अपने एक्सिस पर वो घूमती है। तब अर्थ का जो आधा हिस्सा होता है वो आधा हिस्सा ही एक समय में सूर्य की तरफ होता है। अर्थ के जिस आधे हिस्से पर सन की लाइट पड़ेगी, सन की रेज पड़ेगी, वहां पर दिन होता है, उस दूसरे हिस्से पर क्या हो जाएगी? रात हो जाएगी। Rotation, घूर्णन। The axis of the earth makes an angle 66 and half degree with its orbital plane. Earth का अपना एक्सिस है वो कैसा है? सीधा नहीं है, बल्कि वो कैसा है? tilted है, जिसके कारण जब वो अपने ऑर्बिटल प्लेन में घूम रहा होता है, tilted वे में ही रिवॉल्व करता है। Tilted while revolving around the sun. Spherical shape of the earth. The portion facing the sun experience day while other half away from the sun experiences night. Earth की स्फेरिकल शेप है, जिसके कारण जिस तरफ से लाइट आ रही है उस तरफ सेमिस्फीयर में लाइट होगी, यानी कि दिन होगा, और दूसरी तरफ दूसरा जो सेमिस्फीयर है उसमें डार्कनेस होगी, यानी कि रात होगी, जैसा कि आप वीडियो में पीछे देख चुके हैं। Circle of illumination क्या है? आधा दिन आधी रात। The circle of illumination does not coincide with the axis. इस तरफ आधे सर्कल में डे और आधे में नाइट है। जो Circle of illumination बनता है वो एक्सिस पर कोइंसाइड नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि हमारी जो एक्सिस है वो 66 एंड हाफ डिग्री यानी साढ़े छियासठ डिग्री क्या है? tilted है, झुकी हुई है अर्थ। जैसा कि आपको अब दिख रहा है कि अर्थ क्या है? 66 एंड हाफ डिग्री tilted है।
Earth takes about 24 hours to complete one rotation around its axis. Earth एक पूरा Rotation करने में 24 आवर्स यानी 24 घंटे लेता है। इसी कारण 24 आवर्स का क्या बन जाएगा? वन डे यानी एक दिन बनता है हमारे 24 घंटे का। यहाँ पर motions of the earth का पार्ट वन Rotation हमारा कंप्लीट होता है। नेक्स्ट video में हम इसका सेकंड पार्ट करेंगे, रिवोल्यूशन।